नमस्ते दोस्तों, हिंदी साहित्य की रचना परंपरा में ऐसे कम ही लेखक हुए हैं जो साहित्यिक तथा रचनात्मक मूल्यों की स्थापना तथा रक्षा करते हुए जनसाधारण की दैनंदिन रुचि का हिस्सा बनने में भी सफल हुए, और जो ऐसा कर सके उनमें अग्रणी नाम है गौरापंत'शिवानी जी का। नमन है उन्हें, वो अपने साहित्य में हमेशा जीवित रहेंगी। प्रस्तुत है उनकी एक बहुत प्रसिद्ध कहानी कौन, मेरी जुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। आज मैं स्वयं अपने लिए एक समस्या बन गया हूँ। मैं भारत का प्रख्यात उद्योगपति, क्षमा कीजिए अपना नाम नहीं ले सकता, आप सब मुझे जानते हैं। आप लोगों की दृष्टि में महान देशप्रेमी, समाजसेवी, दानशील, ऐसा कर्मयोगी हूँ जो ख्याति या यश का भूखा नहीं रहा। कभी किसी धन के घोटाले में मेरा नाम नहीं छपा। मेरा पुत्र विदेश से MBA कर बड़ी कुशलता से मेरी गद्दी संभाल चुका है। मेरी पतिव्रता पत्नी छाया की भांति अहर्निश मेरे पीछे पीछे घूमती, मेरे एक एक गस्से का हिसाब रखती है। कहीं मैं दाल में घी ना डाल लूँ, मुट्ठी भर मेवे ना चाब लूँ, सिगरेट कब की छोड़ चुका हूँ। मेरे बार की दूर दूर तक ख्याति है, पर मजाल जो दुर्लभ विदेशी आसव की एक बूंद भी कभी जीभ पर धरी हो। देश में घातक भूकंप हो या सूखा, चुनाव की थैली फैली हो या किसी राहत कोष का फैला दामन, दान देना कोई मुझसे सीखे। मेरी कॉन्वेंट शिक्षिता पुत्रवधू आज तक अपने कटे बालों पर धरा पल्ला मेरे सामने खिसकने नहीं देती। मेरा पौत्र भारत के सबसे दामी पब्लिक स्कूल में पढ़ रहा है। द्वार पर पांच पांच दीर्घ देही विदेशी गाड़ियां निरंतर खड़ी रहती हैं। एक मेरी, एक मेरे पुत्र मुन्ना की, एक पत्नी की, एक पुत्रवधू और एक मेरे पौत्र की। चाहता तो पांच पांच हाथी भी दरवाजे पर बांध सकता था, पर जानता हूँ कि हाथी अब आउट ऑफ डेट हो गए हैं। वैसे अभी हमारे तोशाखाने में मेरे पितामह के समय के हाथियों की तीन तीन ठोस अलमारियाँ धूल चाट रही हैं। फिर भी मुझे नींद क्यों नहीं आती? डॉक्टर कहते हैं बुढ़ापे में नींद कम हो जाती है, पर नहीं, मेरी अनिद्रा का कारण केवल मैं ही जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि क्यों बाणविद्ध मृग की भांति स्मृतियों के अरण्य में भटक रहा हूँ। शांत धरित्री के धैर्य को भी पराभूत करती मेरी पत्नी वृंदा चौंक कर मेरे पार्श्व में बैठ जाती है। तबीयत ठीक नहीं लग रही है क्या? फ़ोन करूं डॉक्टर को? मैं झल्ला कर उसे डपट देता हूँ। क्यों, क्या हुआ है मुझे जो डॉक्टर को फ़ोन करोगी? वो चुपचाप करवट बदल कर सो जाती है। उसका चिंतित होना स्वाभाविक है। अभी पिछले महीने तो मैं विदेश से अपने जीर्ण हृदय पर पैबंद लगाकर लौटा हूँ। बड़ी विलंबित बाईपास सर्जरी करनी पड़ी थी। तीन तीन ब्लॉकेज थे। दक्ष चिकित्सकों ने रक्त के जमे तीनों थक्के निकाल दिए, पर उस चौथे थक्के को निकालना उनके बस की बात नहीं थी। वो अदृश्य थक्का तो अब स्वयं महाचिकित्सक ही निकालेगा।
कभी लगता है मेरी बुद्धि धीरे धीरे लुप्त हो रही है, किंतु अतीत उतना ही प्रखर हो मुझे बिच्छू सा डंक देने लगा है। अगर मुझे जीवित जला दिया गया होता तब भी शायद इतनी पीड़ा नहीं होती। आज तो मुझे पश्चाताप की अग्नि क्षण क्षण जला रही है। इतने वर्षों बाद उसके पत्र ने मेरा दबा नासूर उभार दिया है। उसने लिखा, छोटे सेठ, तुम्हें आज तक परेशान नहीं किया, पर अब मेरे पास वक्त बहुत कम है। एक बार आकर मुझे देख जाओ। यकीन दिलाती हूँ तुमसे कुछ नहीं मांगूंगी, तुम्हें तुम्हारी अमानत सौंप दूंगी बस। मेरा कलेजा भयभीत कपोत सा भड़क उठा। अमानत? किस अमानत की बात कर रही थी वो? कहीं इस बुढ़ापे में कोई ऐसी अमानत की बात तो नहीं कर रही थी जो मेरे वार्धक्य पर झाड़ू फेर दे? उसे जब छोड़कर भागा था तो एक यही भय तो सहमा उठा था, कहीं असावधानी वश कुछ उल्टा सीधा हो गया तो क्या मुंह दिखाऊंगा अपने देवतुल्य पिता को। छी छी, ऐसे संत पिता जिन्हें अपने अवधूत गुरु का प्रसाद प्राप्त था, जिन्होंने अगाध संपत्ति का मोह स्वेच्छा से त्याग करतल भिक्षा तरुतल वास को सार्थक किया था, क्या कहेंगे वे? कैसे फंस गया था मैं उस रूपसी वार वनिता के जाल में। पहली बार मैंने मामा की बारादरी में उसे देखा था। घन कृष्ण केश गुच्छ मुखमंडल पर बिखर आए थे। बड़ी बड़ी आंखों में सुरमे की प्रगाढ़ रेखा, संपुटित प्रवाल से अधर, एक हाथ आंचल में छिपा था, दूसरा उन्नत सुडौल वक्षस्थल पर। बीच बीच में कान पर हाथ धरकर आलाप लेती। वो उस महफिल से उठकर जैसे कहीं दूर जाती। रैया कहाँ गए वे लोग। आज अलहिया बिलावल की वही पंक्ति जैसे मेरे जीवन में साकार हो उठी है। कहाँ गए वे लोग। फिर मैं लुके छिपे नित्य ही वहाँ जाने लगा। मैं शपथ खाकर कहता हूँ कि पहले पहले मेरा संगीत रसिक चित्त ही मुझे वहाँ चुंबक सा खींच ले जाता था। किसी प्रकार के विकार या वासना ने मेरे विवेक को भ्रष्ट नहीं किया था, पर फिर न जाने कब उसके सौंदर्य उदधि में डूबता उतराता उसका परम उपास्य बन गया। मैं बड़े छलबल से ही उससे मिलने जाता था। एक तो उसकी हवेली बदनाम बस्ती के सीमांत पर थी, दूसरे उसी ने मुझे एक ऐसा गुप्त मार्ग भी दिखा दिया था जहाँ चिरई का बच्चा भी पर नहीं मार सकता था। मेरी पढ़ाई तब तक चल रही थी। पिताजी ने तब गद्दी नहीं छोड़ी थी। बीच बीच में मुझे मुनीम जी के पास व्यवसाय की 12 खड़ी सीखने भेजते अवश्य थे, पर ये बराबर ध्यान रखते थे कि पढ़ाई में व्याघात ना घटे। उनकी अटूट संपत्ति का एकमात्र वारिस मैं ही था। फिर रखने में, आचरण में कहीं भी कोई रोक नहीं। बड़े बड़े उद्योगपतियों के यहाँ से मेरे लिए रिश्ते आने लगे थे, पर पिताजी का कहना था, अभी तो 22 का भी नहीं हुआ, पहले गद्दी संभालने योग्य बने तब देखेंगे। मेरी सरल हृदया माँ दिन रात मेरे पीछे पड़ी रहती। मेरे लिए तो एक बहू ला दे बेटा, तू हाँ बर कर दे, मैं तेरे पिता को मना लूँगी।
पर मैं क्या ऐसी मूर्खता कर सकता था? विवाह की चिंता ही किसे थी? एक दिन भी बदर को न देखता तो जी छटपटाने लगता। 32 लक्षणों से युक्त पद्मगंधा पद्मिनी बदर को देख मैं सब कुछ भूल जाता। अपने उच्च कुल का अभिजात्य, पिता का तेजों में पवित्र चेहरा, माँ की स्नेह प्रवण दृष्टि, कुछ भी मुझे याद नहीं रहता। बदर की देह से आती आमोद सुरभित गंध मुझे मंत्र मुग्ध नाक सा झुमाने लगती। भवति कमल नेत्रा नासिका शुभ्रदंता अविरल कुछ युग्मा दीर्घ केशी कृशांगी मृदु वचन सुशीला नृत्य गीतानुरक्ता सकल तनु सुवेशा पद्मिनी पद्मगंधा। नाम था बदरुन्निसा, एक तो खानदानी वेश्या, उस पर यवन दुहिता। मेरे पिता में जब तक जीवित रहे उनका खाना बनाने के लिए सदा सौराष्ट्र के कान्यकुब्जी ब्राह्मण नियुक्त रहे। बड़े बड़े जंगालों में भरकर काशी से गंगा जल आता, उसी से खाना पकता। मसालों से लेकर नमक तक उसी गंगा जल में धोया जाता। प्रातः हमारी आंखें खुलती वेद पाठ से। विशाल प्रांगण में चुटिया फटकारे अर्धनग्न चार वेद पाठी ब्राह्मण वेद पाठ करते। पिता में नित्य गंगा स्नान कर पितरों को पिंड देते, फिर हमें सामने बैठाकर संस्कृत पढ़ाते। पितामह की मृत्यु के बाद भी हमारे गृह में वही कर्मकांडी वातावरण रहा। यद्यपि मेरे दूरदर्शी पिता ने मुझे नवीनतम शिक्षा के लिए प्रख्यात पब्लिक स्कूल में ही नहीं भेजा, अंडा मांस खाने पर भी कोई अंकुश नहीं रखा। माँ ने आपत्ति की तो बोले, देखो अब अंग्रेजी व्यवसाय की भाषा है, सीखनी ही होगी, और अभी मैं उसे ये कहूँगा कि ये ना खाओ तो वो एक दिन लुक छिप कर खाएगा। उनका औदार्य और मुझ पर उनका आवश्यकता से अधिक विश्वास ही मुझे ले डूबा। जीवन का एक बहुत बड़ा सबक तो अनायास सीख चुका हूँ कि बच्चे कितने ही सुशील आज्ञाकारी क्यों ना हों, उन्हें एक उम्र में स्वेच्छा से लगाम ढीली कर बहुत छूट देना स्वयं अपनी प्रभुता को मिटाना है। माता पिता और संतान के बीच मैत्री का रिश्ता कभी पनपता नहीं। सीधे घोड़े को भी कभी एड़ी की ठोकर देनी पड़ती है। बदर का कंठ कैसा था ये लिखकर बताना मेरे लिए संभव नहीं था, पर वो हाथ में तानपूरा थाम अलाप लेती तो उसकी स्निग्धता, निविड़ता, विशालता में मैं अपने जीवन की संपूर्ण सार्थकता पा लेता। शायद ठीक ही कहा गया है कि प्रेम अंधा होता है। हम दोनों जन्मांध बने प्रेम के गहन प्रवाह में तिनके से बहे जा रहे थे। तभी पहला झटका लगा। पिता ने बिना किसी पूर्व सूचना के अचानक गद्दी त्याग संन्यास ले लिया। अब तुम्हें ही गद्दी संभालनी होगी, मैं गुरु की शरण में जा रहा हूँ, उनका आदेश है। और अम्मा? मैंने रुआंसे स्वर में पूछा तो वे वज्र से गरजे, तुम्हारे पास रहेगी, तुम उसकी देखभाल करोगे, वो तुम्हारी गृहस्थी बसाएगी।
मेरी माँ ने एक बार भी विरोध नहीं किया, न साथ चलने की जिद की। मुझे हमेशा यही लगता है कि सरल होने पर भी मेरी माँ जान गई थी कि मेरे कदम कहीं बहके अवश्य हैं। मैं पूरे 3 महीनों तक फिर बदर से नहीं मिल पाया। मिलता भी कैसे? मैं कब गद्दी पर पहुंचता हूँ, कब उठता हूँ, माँ मुनीम जी से उसका पूरा लेखा जोखा लेती रहती। संध्या को घर लौटता तो कभी कहती, नन्हे मुझे मंदिर ले चल, कभी काली घाट और कभी बेलूर मठ। फिर एक दिन तीर्थ यात्रा की जिद करने लगी। सुदीर्घ यात्रा के बाद एक दिन उन्हें चकमा देकर मैं बदर से मिलने निकल ही गया। मैं जानता था वो नित्य खिड़की पर खड़ी मेरी प्रतीक्षा कर रही होगी। मेरा अनुमान ठीक था। मैं गया तो सलाखें पकड़ चुपचाप खड़ी थी। मैंने ही अपनी विवशता की भूमिका बांधी। उसने ना कोई कैफियत मांगी, ना कोई उलाहना दिया। उसका यही स्थिर गांभीर्य तो मुझे मुग्ध करता था। मैंने उसे सब कुछ बता दिया। शायद अम्मा को शक हो गया है, मुझे एक पल भी अकेला नहीं छोड़ती। अब मैं शायद रोज़ ना आ पाऊँ। बदर, क्यों शादी कर रहे हो क्या? उसने हंसकर पूछा। नहीं, पर अब जोखिम लेना ठीक नहीं होगा, ना तुम्हारे हक में ना मेरे हक में। मेरे मामा को तुम जानती हो, उन्हें भनक भी लग गई तो वे कुछ भी कर सकते हैं। वो एक शब्द नहीं बोली। क्षण भर को निस्पंद बैठी रही, मानो हृदय में उठती विषाद की तरंगों ने उसे गतिहीन कर दिया हो। फिर शिशिर सिक्त पारिजात की भांति उसने अपना कुमलाया चेहरा मेरे चेहरे से सटा लिया। गाना नहीं सुनोगे आज? मैं तो अब सिर्फ तुम्हारे लिए ही गाती हूँ। देखा नहीं, सब साजिंदों की छुट्टी कर दी है हमने। मैं जानता था कि बदर के कोठे में अब चांदनी नहीं बिछती, ना महफिलें गुलजार होती हैं, न तबले की ठनक, न घुंघरुओं की झनक। पर उसकी गुजर होती कैसे थी? ठाट बाट तो पूर्ववत ही थे। वे चमकते जगमगाते झाड़ फानूस, चांदी के लोबान दान में सुवासित धूम्र रेखा बिखेरता लोबान, चांदी के गंगा जमनी गिलासों में बादाम खसका शरबत, इधर उधर घूमते बीसियों पेशेदार, सुवासित पान के बीड़े पेश करती बदर की मुँह लगी बांदी जोरा, स्वयं बदर की कीमती वेशभूषा, चंदन के अंगराग से उपलिप्त उभार कर दमकती सोने की सतलड़ी, भारी पेशवाज, संवारे धूपित केशों पर लहराता मोतिया का गजरा, ये श्रृंगार क्या केवल मेरे लिए था? मेरा शंकालु चित्त ईर्ष्या से दग्ध हो उठा था। मेरे जाने के बाद न जाने कितने रसिक ग्राहक आए होंगे और आएंगे। मैंने तो उसे छोटे मोटे उपहारों के अतिरिक्त कभी कुछ दिया नहीं, ना उसने कभी मुझसे मांगा। उस दिन न जाने क्या सोच मैंने उसे हाथों में नोटों की पूरी गड्डी थमा दी तो तुनक कर खड़ी हो गई। ये क्या? क्यों? तुमने मुझे आज तक कितना कुछ दिया है बदर, क्या पता फिर कई महीनों तक ना आ पाऊँ, ये बयाना समझ कर रख लो।
उसने गड्डी मेरे पैरों पर पटक दी। मेरी जूती ले इसे, क्या समझा है मुझे? ना जाने उस मनहूस घड़ी में मुझे कैसा परिहास सूझा। वही तो तुम हो, तुम्हारा तो पेशा ही लेने का है ना, फिर कैसी शर्म। मैंने हंसकर उसे छेड़ दिया तो उसका चेहरा कागज़ सा सफ़ेद पड़ गया। बिना कुछ कहे वो अपने कमरे में चली गई और द्वार बंद कर लिए। लाख चिरौरी करने पर भी वो नहीं निकली। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था। मैं जाता तो मुझे पहुंचाने बाहर आती, फिर हम दोनों नियम पूर्वक गुलाब की झाड़ियों से घिरी उसकी अम्मा की कब्र के पास खड़े होते। अम्मा उठो, तुम्हारे दामाद आए हैं। अच्छा तो चलें अब अम्मा, शब्बा खैर। आज पहली बार मैं अकेला ही कब्र के पास खड़ा हुआ। इस तरह घटना चक्र और भी तीव्रता से घूमा। मैं व्यवसाय के सिलसिले में पहले फ्रांस गया, फिर इटली। लौटा तो पता लगा पिताजी ने इच्छा समाधि ले ली थी। सहसा अपने विराट व्यवसाय की पूरी दुर्वह जिम्मेदारी मेरे कंधे झुका गई। उधर द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिका ने सब उथल पुथल कर दिया था। कलकत्ता में बम गिरने की अफवाह व्यवसायी वर्ग को बुरी तरह बौखला रही थी। लोग कलकत्ता छोड़कर भागने लगे थे। व्यवसाय की चिंता थी ही किसे। अम्मा की जिद से हमें भी कलकत्ता छोड़ जन्मभूमि की शरण में जाना पड़ा। पूरा वर्ष वहीं बिता। हम लौटे तो 2 से 3 थे। लप झप में अम्मा ने एक बहुत बड़े घराने के व्यवसायी की इकलौती पुत्री वृंदा से मेरी चट मंगनी पट ब्याह रचा डाला। कलकत्ता पहुंचा तो लगा मैं संज्ञा शून्य हो गया हूँ। क्या कोई सपना देख रहा था मैं, या उन्मत्त हो गया था? बदर से मिलने के लिए मेरे प्राण छटपटाने लगे। वृंदा से मुझे कोई शिकायत नहीं थी। देखने में भी ठीक ठाक ही थी, पढ़ी लिखी भी थी। उसका सौम्य शांत चेहरा निसंदेह सलोना था। कुछ दिनों तक उसका साहचर्य मुझे लुभाता भी रहा, किंतु उसका प्रणय निवेदन था एकदम सरल सपाट। बदर के प्रणय निवेदन में थी उसके पेशे की पीढ़ियों की सीखी पढ़ी दक्षता। इसी से मूंग की खिचड़ी से मुझे अब अरुचि होती जा रही थी। 56 भोग से सजी थाली की सुगंध मुझे निरंतर दुस्साहसी बना रही थी। और फिर एक दिन मैं माघ की उस कठोर रात्रि में तीर सा निकल गया। चतुर्दशी की धौत चंद्रिका में बदर की हवेली निस्तब्ध खड़ी थी। डरते डरते ही मैंने कुंडी खटखटाई थी, कहीं बदर का कोई निशाचर प्रेमी ही द्वार न खोल दे। किंतु काली ओढ़नी से पूरा चेहरा ढांप वही द्वार पर खड़ी थी। कितनी सुंदर अशरीरी परलोक से उतरी किसी आत्मा सी लग रही थी वो। बिना कुछ कहे बड़े अधैर्य से मैंने उसे बाहों में भर लिया और मेरे संयम का बांध टूटकर हम दोनों को एक बार फिर अपने घातक प्रवाह में बहा ले गया।
बाहों में भरकर ही मैं उसे भीतर ले गया और यत्न से उसके जहाज से विराट पर्यंक पर यत्न से लिटाकर पूछा, क्यों पूछोगी नहीं, इतने दिन मैं कहाँ था? मुझे पता है आप शादी करने गए थे। कैसी अद्भुत नारी थी वो, न मान अभिमान, न चेहरे पर कोई शिकन, न आंखों में आंसू। हृदयहीन शत्रु की निर्ममता से मैं उसकी छाती में प्रवंचना का खंजर भोंक कायर की भांति उस त्रस्त ब्रह्म से आक्रांत महानगरी में उसे असहाय छोड़कर भाग गया था। पूरे साल भर तक उसकी कोई खोज खबर नहीं ली, फिर भी वो मुझे पान के पत्ते सा फेर रही थी। मैं फिर पूर्ववत उससे लुक छिप कर मिलने लगा। एक वर्ष के प्राणांतक वियोग ने हम दोनों को और भी गहरी जकड़ में जकड़ लिया था। मेरी सरला भोली पत्नी ने कभी भूल कर भी नहीं पूछा कि मैं अचानक आधी रात को कहाँ चला जाता हूँ। इसी बीच मेरे पुत्र का जन्म हुआ। वर्षों बाद हमारी हवेली शिशु रुदन से मुखरित हुई थी। माँ के आनंद का पार नहीं था। ससुराल से आए छोछक के सभी उपहारों से हमारा घर भर गया। अपने नवार्जित संतान सुख वैभव की वयार में बहता मैं फिर बदर को भूल गया। उसके बाद मैंने पूरे 5 वर्ष बाद अचानक एक दिन उसे देखा तो चकित रह गया। सुशीला सहचरी के साहचर्य ने, व्यापार की आशातीत उन्नति ने जहां मेरे शरीर को मेद बहुल बना दिया था, वहीं पर बदर की कनक छड़ी सी देह पर रत्ती मात्र भी मांस नहीं चढ़ा था। माँ पत्नी पुत्र को लेकर मैं कुल देवता के दर्शन को घर गया तो अचानक वो दिख गई। वो यहाँ क्या करने आई थी? फिर मुझे याद आया, सेठ सत्यनारायण की शेखावाटी दर्शनीय हवेली तो यही थी। उस चित्रांकित अपूर्व हवेली में तो आए दिन संगीत की महफिलें जुटती थीं, तो उसने क्या फिर अपना परित्यक्त पेशा अपना लिया? मैं एक पल को अपने स्वार्थ में भूल गया कि उस पेशेवर गायिका पर क्या कभी मेरा सर्वाधिकार सुरक्षित रह सकता था। इन 5 वर्षों में क्या कभी मैंने उसकी खोज खबर ली थी? हृदय में धधकती ईर्ष्याग्नि ही मुझे फिर वहाँ खींच ले गई थी। मेरा अनुमान ठीक था। मैंने पूछा तो निसंकोच होकर कहने लगी, पेशा छोड़ देती तो खाती क्या छोटे सेठ? हाँ, मुजरा छोड़ दिया है, अब अपने पुराने मेहरबान ग्राहकों के लिए गाती भर हूँ। कभी हैदराबाद जाती हूँ, कभी ग्वालियर और कभी रामपुर, जहाँ लोग हमारे हुनर की कद्र करते हैं। पर क्या उसके गुणी ग्राहक उसके कंठ सुधा का पान कर ही तृप्त हो पाते होंगे? इसी बीच वृंदा अचानक बीमार पड़ गई। बीमारी भी ऐसी कि डॉक्टरों ने राय दी तत्काल पहाड़ के किसी सैनिटोरियम में रखना होगा। उसे लेकर पहले गया अल्मोड़ा, फिर गेठिया, फिर मनाली। वहीं एक कॉटेज लेकर मैं जी जान से उसकी सेवा में जुट गया। आज तक उपेक्षिता अपनी सहिष्णु शांत सहचरी को मैं किसी भी कीमत पर बचा ही लूँगा।
मेरे अपराध का दंड इसे मत दो प्रभु। मैं मनी मन दिन रात यही प्रार्थना करता। वो मेरे वंशधर की माँ थी, मैं उसे खोना नहीं चाहता था। जब वो स्वस्थ होकर लौटी, मेरी माँ भी उसे नहीं पहचान पाई। उन दिनों टीबी का इलाज होता था। पीपी से शरीर में वैसे हवा भर दी जाती थी जैसे पंक्चर हुए टायर को हवा भर ठोस बना दिया जाता है। दोनों गालों पर उस विषम रोग की संदिग्ध लालिमा अटूट स्वास्थ्य का आभास देने लगी। मेरी सेवा, मेरी निष्ठा ने शायद उसकी जिजीविषा प्रबल कर दी थी। जब वो एक बार रक्त वमन कर लगभग निष्प्राण पड़ी थी, तब मैंने उसके सिरहाने बैठकर शपथ ली थी, अगर वृंदा इस बीमारी से उबर गई तो मैं इस जीवन में कभी बदर की देहरी पर पैर नहीं रखूँगा। मैंने अब तक उस शपथ का निर्वाह किया। बीच बीच में विस्मृत प्रेयसी की स्मृति मुझे पागल बना देती। वो शरीर सुख जो उस नारी ने मुझे दिया था, वो संसार की कोई भी नारी मुझे नहीं दे सकती, ये मैं जानता था। फिर भी मैंने उसकी रस सिक्त स्मृति को संयम से दबा दिया। पर मैं हार गया। बाहर वर्षा की झड़ी लगी थी, लगता था आसमान टूट कर गिर पड़ेगा। अम्मा वृंदा को लेकर वैलून गई थी। मैं घंघोर वर्षा में भीगता भागता वहाँ पहुँच गया। 20 नवंबर की वो रात क्या मैं कभी भूल सकता हूँ? बिजली की कड़क, बादलों की गर्जन तर्जन। मैं गया तो वो 16 श्रृंगार किए बैठी थी, जैसे जान गई थी कि मैं आ रहा हूँ। शायद ये भी जान गई थी कि यही हमारा अंतिम मिलन है। कानों में स्कंद स्पर्श करते जड़ाऊ झुमके, कंठ में नीलम हीरों का कंठा, अंगुलियों में जगमगाते सॉलिटेयर, बालों में पन्ना मणि का छपका। ठीक ऐसा ही छपका पहने हमने एक बार अख्तरी बाई फैज़ाबादी को देखा है। मेरे कंधे पर धरे उसके सिर के बालों में लगे छपके को सहलाकर मैंने कहा तो उसने कहा, अजी आवाज़ में रूप रंग में हम क्या उनसे कुछ कम हैं? नाक देखो हमारी, चाहो तो नींबू काट लो। अल्लाह मियाँ ने हमारी नाक बनाकर फिर सांचा ही तोड़ दिया। सचमुच उस तीखी गर्वोन्नत सुभग नासिका देखकर ही समझ में आ गया था कि शुक तुंड किसे कहते हैं। उस पर झलमल सी हीरे की बड़ी सी लौंग। मेरा उसे दिया गया एकमात्र दामी उपहार जड़ाऊ बाजूबंद उसकी संगमरमरी बाह में बंधा था। अरे वाह, आज पहन ही लिया तुमने। पहनने को तो बहुत जी चाहता है, पर डरती हूँ कहीं किसी महफिल में आपके मामा ने देख लिया तो वहाँ भी साफ कर देंगे। जब से मैं गद्दी का एक छत्र सम्राट बना था, तिजोरी की चाबी मेरे ही पास रहती थी। आभूषणों के स्तूप से उस बेजोड़ खानदानी बाजूबंद को निकाल जेब में डालने में मुझे कोई कठिनाई नहीं हुई थी। आभूषण भी क्या एक आध थे, फिर उन्हें पहनता ही कौन था। मेरी पत्नी को पहनने ओढ़ने का शौक ही नहीं था, फिर गहने क्या पहनती। दिवाली के दिन एक साल में एक बार गहनों की पोटली निकाल लक्ष्मी जी के चरणों में धर दी जाती। मैं ही निकाल कर रखता और पूजा के बाद अपने हाथ से तिजोरी में बंद कराता। उस बार मैंने उसे अपने हाथों से बाजूबंद पहनाया तो वो चौंकी, क्या सेठानी की तिजोरी से चुरा कर लाए हो छोटे सेठ?
छोटा सेठ चुरा कर कुछ नहीं लाता। ये मेरी परदादी की भी परदादी का खानदानी बाजूबंद है। बदर पीढ़ियों से दिवाली के दिन हमारी गृहलक्ष्मियाँ इसे पहनती आ रही थीं। अब कोई ऐसे भारी गहने नहीं पहनता। फिर तुम ही तो हो हमारी गृहलक्ष्मी, इसी से आज दिवाली पर तुम्हें पहनाने आया हूँ। नहीं सेठ, वो अनमनी हो गई, तुमने ये ठीक नहीं किया। जाओ इसे फिर सेठानी के गहनों में रखाओ। बड़ी मनुहार से ही मैं उसे उतारने से रोक पाया था। बाजूबंद था भी बेजोड़। सुना था शहंशाह ने अपनी हिंदू रानी को ये अमूल्य उपहार दिवाली के दिन भेंट किया था। दोनों ओर मखमली पट्टी पर जड़े बहुमूल्य माणिक मोतियों की झालर, बीचों बीच लक्ष्मी गणेश की सुवर्ण प्रतिमा, लंबोदर की सूंड पर जड़े जगमगाते हीरे, नीलम की आंखें, माणिक का अधुर संपुट और पार्श्व में सर्वाभरण भूषिता हरिप्रिया। गहनों के स्तूप की ही पूजा होती थी। फिर चाबी तो मेरे ही पास रहती थी। गहने गिनने की कभी नौबत ही नहीं आई। ढूंढ मची थी मेरे पुत्र के विवाह के चढ़ावे के दिन। हाय, कहाँ गया बाजूबंद? लक्ष्मी जी क्यों रूठी? वृंदा तो बौरा गई थी। ठीक से देखो, किसी हार कंगन में फंसा होगा। मैंने चोरी पर सीना चोरी की। नहीं है, नहीं है, कहीं नहीं है। कौन ले गया भगवान? तुमने क्या कभी चाबी घर पर छोड़ी थी? पागल हुई हो क्या? चाबी दिन रात मेरी जनेऊ में बंधी रहती है। हाय, इससे तो मैं मर जाती। हर दिवाली पर अम्मा कहती थी बेटी इसे पहन ले, हमारे यहाँ घर की बहू इसे दिवाली पर ज़रूर पहनती हैं। पर हर बार मैं टाल देती, कहती माँ जी इतना भारी बाजूबंद हमसे नहीं पहना जाता। शायद इसी से लक्ष्मी जी ने कहा, लो अब पहनो हल्का गहना। अच्छा बस भी करो वृंदा, मैंने कहा था। चिंता क्यों करती हो, शादी तक हम वैसा ही बाजूबंद बनवा देंगे। मैंने कहा, अपना वचन पूरा भी किया। स्वयं जयपुर जाकर वैसा ही बाजूबंद गढ़वा भी लाया। पर अब कौन बना सकता था वैसा ऐतिहासिक बाजूबंद। वृंदा ने हाथ में लिया और बड़बड़ाने लगी, अजी कहाँ वो और कहाँ ये, पता नहीं असली हीरे भी हैं या मुए अमरीकी जेरी कौन है। अब तो जौहरी भी असली नकली हीरे नहीं पहचान पाते। इतना बता दूं जी, जिसने भी वो बाजूबंद बांधा है कभी भोग नहीं कर पाएगी, बाँह सड़ जाएगी उसकी। मैं मन ही मन कांप उठा। कैसा जघन्य पाप किया था मैंने और दंड मिलेगा किसी निर्दोष को। ऐसा श्राप क्यों देती हो वृंदा, मैंने कहा। तो वह विफर उठी। क्यों ना दूं, हजार बार दूंगी। जिसने भी चुराया है वो मरते दम तक तड़पेगा। सती का श्राप कभी विफल नहीं होता, ऐसा ही कहा गया है हमारे शास्त्रों में। उसका श्राप ही आज मुझ पर वज्र बनकर टूटा है। कल मेरी गद्दी पर कोई वो चिट्ठी रख गया था, तब इतने वर्षों बाद वो अपने पेशे की नीचता पर उतर मुझे ब्लैकमेल करने पर कटिबद्ध थी।
किस अमानत की बात कर रही थी? यदि वहाँ बुलाकर मेरे किसी जवान वारिस का हाथ थमाकर कह दे, ये बेटा तुम्हारा है छोटे सेठ, या फिर किसी जवान पुत्री का हाथ थमाकर कहे ये तुम्हारी बेटी है। नहीं, ऐसा असंभव था। जब हम अंतिम बार मिले थे तो दिन बृहस्पति था। हर बीफे को नियम पूर्वक हम दोनों एक साथ सैयद जलाल शाह बाबा की मज़ार पर मत्था टेकने जाते थे। उस दिन भी मैंने कहा था, आज बीफे है बदरून और 11वीं शरीफ भी, मज़ार नहीं चलोगी? नहीं, आज हम सिजदा करने लायक नहीं हैं, हमारा सिर मैला है, 5वें दिन नहा कर चलेंगे। उसके बाद हम मिले ही कहाँ थे। शायद वो अपने पेशे की नीचता पर उतर किसी हराम के वंशधर को मुझे सौंप कर्तव्य भार से मुक्त होना चाहती थी। 2 दिन तक मैं घर से नहीं निकला। तीसरे दिन मैं अपने को नहीं रोक पाया। कायर की तरह छिपकर क्यों भागता फिरूं, उसे सबक सिखाकर ही लौटूंगा। ढूंढते ढूंढते बड़ी देर तक भटकने पर सहसा मुझे अपने विवर्ण ताजमहल की मटमैली मीनार दिखी। लगता था पूरे बस्ती का भूगोल ही बदल गया है। कहीं ऊंची ऊंची गगनचुंबी स्काई स्क्रैपर, कहीं पार्क। भग्न दीवारों का प्रतिरोध पार कर मैं उस ड्योढ़ी पर खड़ा था जहाँ कभी मेरा नंदनवन स्थित था। मूंज की एक झूला बन गई खटिया पर कोई लुंगी पहने अर्धनग्न औंधा पड़ा था। उठना भाई, मैंने उसकी नंगी पीठ पर हाथ धरा तो वह ऐसे चौंका जैसे बिजली का नंगा तार छू लिया हो। क्या है, क्या है, कौन है, कौन? ठुड्डी पर खिंची बकरे की सी दाढ़ी, धसे कपोल, कानों पर डोरी की कमानी से बंधा चश्मा चढ़ा। उसने मुझे गौर से देखा। किससे ढूंढ रहे हैं मियाँ? बदरुन्निसा से मिलना है। इस बार उसने मिट्टी के तेल की ढेबरी की लौ तेज कर मुझे गौर से सिर से पैर तक देखा। वो बहुत बीमार है साहब, अब वो किसी से नहीं मिलती। मिलिए भी नहीं, बड़ी बुरी बीमारी है ससुरी, सांस से भी छूत लगती है। कल ही तो अस्पताल वाले यहाँ पटक गए हैं। उसने मुझे नहीं पहचाना, पर मैंने उसे पहचान लिया था। बदरून की बांदी जोरा का बेटा रहमान, हमारे प्रणय पर्व का एकमात्र साक्षी। चांद सा गुलगोथना चेहरा, असली रोहिल्ला पठान का सुर्ख रंग और बिल्लौरी आंखें। बदर बताती थी वो किसी नवाब का बेटा है। आज वही लखौरी इमारत ढहने को तत्पर थी। मुझे नहीं पहचाना रहमान, मैंने हंसकर कहा तो फिर मुझे गौर से देखकर उछल पड़ा। अरे सरकार, आप इतने सालों बाद? ओ समझा, छोटी सरकार ने हम ही से खत भिजवाया था। आपके मुनीम जी ने हमें डांट कर भगा दिया, पर हम क्या हार मानने वाले थे। पिछवाड़े की खिड़की से कंकड़ बांध कर वो निशाना मारा कि खत सीधा आपके गाँव तकिए पर गिरा। क्या हुआ बदर को? क्या बताएं हुजूर, चंदन की काठी जलकर कोयला हो गई। कोई जानलेवा बीमारी है, कोई बचता नहीं। एड्स बतावे हैं डॉक्टर। मैं चुप खड़ा रहा। सारा बदन छालों से भर गया है, वो भी ये बड़े बड़े जैसे ओले हों। पेट में पानी भी नहीं टिकता। एक अर्ज है छोटे सेठ, आप लौट जाइए। नहीं, मैं उससे मिले बिना नहीं जा सकता। हाथ की रिबरी से वो मुझे राह दिखाता आगे आगे चल रहा था, पीछे पीछे मैं।
धज्जियों में लटके पर्दे, जाले लगी तस्वीरें, आदमकद शीशों में पड़ी दरारें, धूल भरे लाल शकरपारे कटे पर्दों से ढके, ललमुनिया तोता मैना के खाली पिंजड़े देख देख मेरा कलेजा मुंह को आ रहा था। बड़ा सा चांदी कार वाली पिंजड़ा डोरी से बंधा नीचे लटक आया था। उसमें बैठा शाही काकातुआ कभी मुझे देखते ही पर फड़फड़ा कर कहता था, दरीचे शक, दरीचे शक। कभी एकदम इंसानी आवाज़ में चहकता, ए बदरुन, बदरुन निसा, कहाँ मर गई कमबख्त। एक झाड़ फानूस पर उल्टी लटकी चमगादड़ों की विभत्स बिरादरी प्रकाश का आभास पाते ही मनहूस चींची कर पूरे कमरे की परिक्रमा कर उठी। एक असह्य दुर्गंध के भभके ने मुझे सहसा ढकेल दिया, जैसे कहीं कोई मरा जानवर सड़ा हो। कौन? अंधे कुएं से जैसे कोई मरी बुझी आवाज़ में पूछ रहा था। कौन है भाई? हमें कुछ दिखता नहीं। क्या है रहमान? खाना लाया है क्या? ले जा ले जा, कल का खाना भी पड़ा है। सारी जुबान मुई छालों से भर गई है, पानी भी तो नहीं निकला जाता। या परवरदिगार, अब तो रहम कर। मैंने देखा टूटी मेज पर सूखी रोटी पर धरा पालक का साग ज्यों का त्यों धरा था। सरकार छोटे सेठ आए हैं। शरीर की ज्वाला से बेचैन वो लगभग निर्वस्त्र पड़ी थी। अरे कमबख्त, हमें चादर तो उड़ा दे। रोग जीर्ण चेहरे पर उभरी पीड़ा की लालिमा को उस अस्पष्ट प्रकाश में भी मैं देख पा रहा था, जिसे जीवन भर निर्लज्ज कामातुर पुरुषों के लिए कभी अपनी देह उघाड़ने में लज्जाबोध नहीं हुआ, उसे ही आज एक पुरुष की उपस्थिति में अपने उघड़े अंग ढांकने के लिए ये कैसी आकुलता त्रस्त कर रही थी। छोटे सेठ, वो हंसी। कैसी करुण हंसी थी वो। पूरे चेहरे पर केवल दृष्टिहीन बड़ी बड़ी आंखें ही फैली थीं। सूखे पपड़ी से हुए होंठ, धसे कपोलों के वे मनमोहक गड्ढे न जाने कहाँ सो गए थे। अच्छा किया तुम आ गए, तुम्हारी अमानत लौटाने के लिए शायद अल्लाह ने ये मोहलत दी है। रहमान जी छोटी सरकार। मेरा हृदय एक बार फिर किसी अनजान आशंका से कांप उठा। इस निवृत्त हवेली में आधी रात को उसने मुझे किसी का हाथ थमा दिया, तो मैं कैसे कह पाऊंगा, नहीं बदर, मैं इसका बाप नहीं हूँ। रहमान, हमें कलमदान दे, अलमारी में रखा है। अलमारी में ना कांच थे ना कपाट। धूल भरा कलमदान रहमान ने उसे थमाया और उसने अपना कंकाल साध बैठने की चेष्टा की तो मैं उसे सहारा देने आगे बढ़ा। दुर्गंध असह्य थी और चादर एक बार फिर खिसक गई। मैंने सहम कर आंखें फेर लीं। पूरा शरीर बड़े बड़े फफोलों से भरा था। मेरे नैकट्य को उसने न जाने कैसे सूंघ लिया। नहीं नहीं छोटे सेठ, मुझे कोढ़ से भी बुरी बीमारी है, ये लो उठा लो। कलमदान से एक किमख्वाबी बटुआ निकाल उसने तिपाई पर टटोल कर रख दिया। यह है तुम्हारी अमानत। सती पाकीज़ा का बाजूबंद मैंने बांध लिया था, उसी की सज़ा भोग रही हूँ। देख रहे हो, पूरी बाह का मांस सड़सड़ कर झड़ गया है।
सचमुच मांस मज्जाहीन स्याह पड़ गई बाहाँ उसने सामने कर दी। तब क्या मेरी पत्नी का श्राप बोल रहा था उसके मुंह से? जाओ जाओ, रुको मत। उसकी आवाज़ कितनी बदल गई थी। मैं विमूढ़ बना खड़ा ही रहा। कितना नीच था मैं। पल भर पहले जिसे एक नीच घृणित गिरी हुई नारी समझ रहा था, वही सहसा मुझे साक्षात अष्टभुजा लग रही थी। और मैं स्वयं अपनी ही नज़रों में कितना नीचे गिर गया था। स्वार्थी, कामी, कुटिल, अधम और पापी। जाओ सेठ जाओ। वो मृतप्राय शरीर की पूरी शक्ति कंठ में संचित कर गरजी। मैं जाने को मुड़ा। पलट कर देखा तो कटे पेड़ सी फिर पलंग पर ढह गई थी। मैं द्वार से निकल ही रहा था कि उसने धीमे मधुर स्वर में पुकारा, छोटे सेठ। उजड़े गुलिस्तान में जैसे फिर बुलबुल चहकी। यही तो स्वर था जो कभी केदार की तीव्र और शुद्ध मध्यम में मिश्री घोलता था। चमेली फूली चंपा ए गुलाब। मैं ठिठका। छोटे सेठ, जाने से पहले अम्मा से मिल लेना, बहुत सालों से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं, हम तो जा नहीं सकते, हमारा आदाब कहना। गुलाब की सूखी झाड़ियों को चीरता, दोनों हाथों से लंबी घास का जंगल टटोलता मैं कब्र तक पहुंचा तो देखा नागफनी और मटकैया के गुच्छों से कब्र लगभग विलुप्त हो चुकी थी। अम्मा, बुदबुदाते होठों से निकल रही मेरी आवाज़ स्वयं मुझे अनचीन्ही लगी। उठो, तुम्हारे दामाद आए हैं। जैसे स्वयं ही कोई टेप बजा रहा था। फिर मैं पागलों की तरह भागा। दूर खड़ी कार में कब बैठा, कहाँ कहाँ भटका और कब घर पहुँचा पता नहीं लगा। रात आधी बीत चुकी थी। मेरी अट्टालिका के रंगीन बल्बों के तोरण रह रह कर जल बुझ रहे थे। दियों की कतार अवसन्न हो चुकी थी। कहाँ चले गए थे? पंडित जी 12 बजे तक रुके रहे। फिर मुन्ना और बहू ने पूजा की। लो, मैंने उसके अधीर प्रश्नों के उत्तर में बटुआ उसके हाथ में धर दिया। हाय राम, बाजूबंद कहाँ मिला इतने बरसों बाद? बहू बहू, मुन्ना। वृंदा जैसे खुशी से पागल हो गई। हमारी रूठी लक्ष्मी ठीक दिवाली के दिन गई और उसी दिन लौट आई। कहाँ मिला, बोलते क्यों नहीं? चोर बाजार में शायद कभी किसी ने चुरा कर बेचा होगा। दुकानदार पाकिस्तान जा रहा था, बेच गया। पकड़ा नहीं बेहया चोर को? मुझे मनी मन हंसी आ गई। किस चोर को पकड़वाता, क्या स्वयं अपनी मुश्कें बंधवाता? पांचवें दिन रहमान गद्दी पर ही मुझे आकर बदर की मुक्ति पर्व की सूचना दे गया। बड़ी सरकार के बगल में मिट्टी दे दी सेठ, हम इसीलिए रुके थे। 3 पीढ़ियों से नमक खाया है। उस भुतही हवेली में उन्हें उस हालत में उन्हें अकेली छोड़कर कैसे जाते? एक तो औरत जात, उस पर बेसहारा। आज गाजीपुर जा रहे हैं, वहीं हमारा पुश्तैनी मकान है, घरवाली है, बच्चे हैं। अपना फ़र्ज़ हम पूरा कर लिए सेठ।
मुझे लगा अपढ़ साधनहीन रहमान ने तो अपना फ़र्ज़ पूरा कर लिया, पर मैं उच्च वंश का शिक्षित सामंत क्या कभी अपना फ़र्ज़ पूरा कर पाया? कई बार जी में आया मोतिया का गजरा लेकर उस कच्ची मिट्टी की अनगढ़ कब्र पर चढ़ा आऊँ। ये गजरा उसे बेहद पसंद था, पर साहस नहीं हुआ। अम्मा से तो शायद नृत्य के अभ्यास से कह आता, अम्मा उठो तुम्हारे दामाद आए हैं, पर उससे क्या कहूँगा? बदर उठो तुम्हारा क्या कहूँगा फिर? तुम्हारा कौन आया है? कौन? अभी आप सुन रहे थे शिवानी जी की लिखी हुई उनकी एक प्रसिद्ध, रोचक लेकिन मार्मिक कहानी कौन। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। हिंदी का श्रेष्ठ साहित्य सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लाइक करिए और शेयर भी करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।